Subscribe कीजिए Modern Computer Institute के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
इस वीडियो में आप सीखेंगे Microsoft Office वर्ड के ट्रांसलेट ऑप्शन और लैंग्वेज ऑप्शन के बारे में, जो कि आपको रिव्यू टैब में लैंग्वेज ग्रुप में मिलता है। नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक और स्वागत है आपका Modern Computer Institute के यूट्यूब चैनल में। अगर आप इस चैनल में न्यू आए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए, क्योंकि इसमें आपको Computer से रिलेटेड ढेर सारा एडुकेशनल वीडियो मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अभी हम लोग Microsoft Office वर्ड ओपन कर लेंगे। Microsoft Office वर्ड में आपको ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेना है और यहाँ आपको रिव्यू टैब में मिल जाएगा लैंग्वेज ग्रुप के अंदर ट्रांसलेट और लैंग्वेज ऑप्शन। ये दोनों ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए वीडियो को आप बिना स्किप किए हुए पूरा देखते रहिए। अभी मैं आपको लैंग्वेज ऑप्शन के थ्रू बताऊंगा कि आप Microsoft Office वर्ड के टोटल इंटरफेस को हिंदी में कैसे यूज कीजिएगा। यानी जैसे आप अपना फ़ोन का लैंग्वेज अगर हिंदी करते हैं तो आपके फ़ोन का टोटल सेटिंग, ऑप्शन का नाम, टोटल सब सारा का सारा आपका हिंदी लैंग्वेज में आ जाता है। उसी तरह आपका Microsoft Office वर्ड आपका टोटल हिंदी में कैसे यूज़ होगा। तो ट्रांसलेट ऑप्शन पहले अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं, उसके बाद हम लोग लैंग्वेज ऑप्शन को सीखेंगे। तो सबसे पहले अभी हम लोग कुछ टाइप कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग इसको इंग्लिश टू हिंदी में ट्रांसलेट करके देखेंगे। इसके लिए आपके Computer में इंटरनेट होना ज़रूरी है। अगर आपके Computer में इंटरनेट कनेक्ट नहीं है तो ट्रांसलेट ऑप्शन आपका वर्क नहीं करेगा। अभी हम लोग रैंड कमांड के थ्रू कुछ टाइप कर लेते हैं। ये आपका टाइप हो चुका है। अब इसमें आप ट्रांसलेट का यूज कीजिए। अभी हम लोग ट्रांसलेट का यूज करते हैं। तो जैसे ही आप ट्रांसलेट में क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको फर्स्ट वाला मिल जाता है ट्रांसलेट डॉक्यूमेंट इंग्लिश, यानी यूनाइटेड स्टेट का लैंग्वेज इंग्लिश टू हिंदी में। ये मैंने लैंग्वेज पहले ही चूज किया है। यदि आप फर्स्ट टाइम इसको क्लिक करते हैं तो इस टाइप का इंटरफेस आएगा, जो कि अभी आपका चूज ट्रांसलेशन लैंग्वेज से आएगा। फर्स्ट टाइम अगर आप क्लिक करते हैं तो इस टाइप का इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पर लैंग्वेज चूज करना होगा, ट्रांसलेट फ्रॉम इंग्लिश और टू, यानी ट्रांसलेट टू हिंदी। तो यहाँ पर आप हिंदी लैंग्वेज सर्च करके उसको चूज कर लीजिएगा। ये आपका इंग्लिश टू हिंदी आपका लैंग्वेज सेट हो जाएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम क्लिक करते हैं तो उसी टाइप का ऑप्शन आएगा, यानी इंटरफेस आएगा। उसके बाद जैसे ही आप इसको क्लिक कीजिएगा तो ये पूरे word डॉक्यूमेंट को ट्रांसलेट करता है, ना कि किसी एक या दो पैराग्राफ को। जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो ये आपको आगे प्रोसेस करके एक वेब पेज में रिजल्ट देगा। यहाँ पर आप don't show again भी कर सकते हैं, दोबारा आपको ये मैसेज नहीं देगा। ट्रांसलेट होल डॉक्यूमेंट के लिए ये बॉक्स का मैसेज दोबारा नहीं आएगा अगर आप don't show again को चेक करते हैं। यस, ये आपका वेब पेज में ट्रांसलेट करके देगा। ये आपका इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट हो गया। बाद में अगर आपको दूसरा लैंग्वेज भी चूज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप दूसरा लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, यानी चेंज कर सकते हैं। अगर आप ये हिंदी कन्वर्ट किए हुए डाटा को वर्ड डॉक्यूमेंट में लेके जाना चाहते हैं तो इसको सेलेक्ट करके आप कॉपी कर लीजिए, राइट क्लिक करके कॉपी क्लोज, फिर यहाँ आप अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में इसको नीचे पेस्ट कर सकते हैं कंट्रोल वी से। ये आपका इंग्लिश टू हिंदी कन्वर्ट हो गया, यानी ट्रांसलेट हो गया। अब आगे हम लोग करते हैं क्या, सेलेक्ट किए हुए टेक्स्ट को करते हैं। जैसे मैंने एक पैराग्राफ को सेलेक्ट किया, एक पैराग्राफ को सेलेक्ट करने के बाद हम चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ इसी पैराग्राफ को ट्रांसलेट करके हमको हिंदी में दे, तो उसके लिए ट्रांसलेट में आपको सेकेंड ऑप्शन मिलता है ट्रांसलेट सेलेक्टेड टेक्स्ट। जैसे ही आप इसको क्लिक कीजिएगा और आगे यस कीजिएगा प्रोसेस्ड के लिए, तो ये आपको एक नेविगेशन पैन दे देगा राइट साइड में और यहाँ आपको ट्रांसलेट करके दिखा देगा जिस भी पैराग्राफ को आप सेलेक्ट किए हैं। ये आपका ट्रांसलेट हुआ। अगर आप इसको इंसर्ट करना चाहते हैं अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में तो यहाँ से क्लिक करके आप इंसर्ट भी कर सकते हैं। अगर आप कहीं दूसरे जगह पर इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप कॉपी कर लीजिए, फिर वहाँ जाके आप पेस्ट कर दीजिए, ये आपका इंसर्ट हो जाएगा। इंसर्ट किए अभी आप देख सकते हैं ये आपका हिंदी में ट्रांसलेट हुआ, इंसर्ट हो चुका है यहाँ। तो ये आपका हुआ ट्रांसलेट ऑप्शन। और अगला आपका लैंग्वेज ऑप्शन। तो लैंग्वेज में आपको दो तरह का ऑप्शन मिल जाता है, एक प्रूफिंग के लिए मिलता है और एक इंटरफेस के लिए मिलता है, यानी पूरा Microsoft Office वर्ड के लिए। अभी इसको हम लोग खाली कर लेते हैं, यानी होल डॉक्यूमेंट को डिलीट कर देते हैं। बढ़ते हैं हम लोग अगले ऑप्शन की तरफ। अगला ऑप्शन है हम लोग का लैंग्वेज। तो लैंग्वेज में आपको दो ऑप्शन मिल जाता है। जैसे आप लैंग्वेज को क्लिक कीजिएगा तो पहला आपका सेट प्रूफिंग लैंग्वेज और दूसरा आपका language preference. Set proofing language में होता है क्या, जैसे आप इंग्लिश अभी चूज किए हुए हैं तो इंग्लिश में अगर आप कोई भी एक वर्ड गलत लिखते हैं तो उससे रिलेटेड आपको सजेशन देगा, यानी वो सही है या गलत है ये चेक करना काम होता है सेट प्रूफिंग लैंग्वेज का। अगर आपने यहाँ पर कोई दूसरा लैंग्वेज चूज करके रखा है डिफ़ॉल्ट करके और आप इंग्लिश में कुछ टाइप कर रहे हैं, अगर वो आपका वर्ड गलत है तो वो गलत नहीं बताएगा अगर आप दूसरा लैंग्वेज चूज करके रखे हैं तो। तो यहाँ पर आपको इंग्लिश ही रखना है। अभी हम लोग हिंदी लैंग्वेज इसमें डाउनलोड करेंगे तब मैं आपको हिंदी लैंग्वेज के थ्रू भी इसको दिखा दूंगा। अभी इंग्लिश है, ओके किए इसको। अब देख सकते हैं मैं यहाँ पर कुछ गलत वर्ड टाइप करता हूँ, यानी गलत स्पेलिंग लिखता हूँ।
ये मैंने गलत लिखा तो ये आपको प्रूफिंग लैंग्वेज के थ्रू दिख रहा है कि ये आपका इंग्लिश में लिखा हुआ वर्ड गलत है। अगर अभी हम लोग प्रूफिंग लैंग्वेज को चेंज कर दें, इंग्लिश के अलावा दूसरा लैंग्वेज ले ले, तो ये इसको एरर नहीं बताएगा, यानी ये रेड वेव लाइन नहीं शो करेगा आपको। अभी इसको हम लोग सही कर लेते हैं स्पेलिंग एंड ग्रामर के थ्रू। दूसरा आपका लैंग्वेज प्रीफरेंस, यहाँ आप देख सकते हैं दो तरह का है। एक है आपका ऑफिस डिस्प्ले लैंग्वेज, यानी कौन सा लैंग्वेज में आपका ऑफिस यानी Microsoft Office डिस्प्ले करेगा, और नीचे आप देख सकते हैं आपका लैंग्वेजेज एंड प्रूफिंग, ये आपका प्रूफिंग के लिए है, यानी जो आपका एरर होगा उसको करेक्ट करने के लिए। यानी अगर आप इंग्लिश चूज करके रखें, इंग्लिश में कोई भी वर्ड अगर आप गलत लिख देते हैं तो उसको ये रेड वेव लाइन के थ्रू एरर बताता है। तो ये काम होता है प्रूफिंग का। इसमें अभी हम लोग एक लैंग्वेज ऐड करते हैं हिंदी को, तो इसमें कुछ टाइम भी लगेगा। इसका मैं आपको अभी स्टेप बता रहा हूँ और बीच में मैं वीडियो स्किप कर दूँगा क्योंकि डाउनलोड होके इंस्टॉल होने में काफ़ी टाइम लगता है। ऐड लैंग्वेज को क्लिक किए, अब यहाँ से आपको उस लैंग्वेज को चूज करना है जिसको आप यहाँ ऐड करना चाहते हैं Microsoft Office वर्ड में। जैसे हम हिंदी को ऐड करना चाहते हैं तो हिंदी को सेलेक्ट किए और यहाँ ऐड को क्लिक कर लिए। तो ऐड कर दिए तभी ये ऐड हो नहीं गया है। आप देख सकते हैं यहाँ इंग्लिश वाले में प्रूफिंग इंस्टॉल्ड लिखा हुआ है और यहाँ प्रूफिंग अवेलेबल है, यानी ये आपका Microsoft Office वर्ड में अभी इंस्टॉल नहीं हुआ है। तो इसको पहले हम लोग इंस्टॉल करेंगे और इंस्टॉल करने से पहले आपको डाउनलोड करना होगा। तो जैसे आपको डाउनलोड करना है अभी, तो उसके लिए आपको ये प्रूफिंग अवेलेबल पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो ये आपको Microsoft Office के वेबसाइट में लेके आ जाएगा, यानी एक वेब पेज खोलेगा और वहाँ पर आपको यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा हिंदी लैंग्वेज के लिए। जैसे आप इसको डाउनलोड कीजिएगा तो गूगल क्रोम ब्राउज़र अगर है तो यहाँ नीचे में आपका लेफ्ट साइड कॉर्नर में ये लैंग्वेज पैक डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपको इसको इंस्टॉल करना होगा और इंस्टॉल करने से पहले आपको Microsoft Office वर्ड को क्लोज करना होगा। Microsoft Office वर्ड क्लोज कर दिए और ये आपका ऑफिस सेटअप जो है लैंग्वेज पैक का, इसको क्लिक किए और रन कर लिए। यस, आप देख सकते हैं यहाँ हिंदी में लिखा हुआ है, हम चीज़ों को तैयार कर रहे हैं। तो ये आपका Hindi language Microsoft Office Word में इंस्टॉल हो रहा है। ये आपका टाइम लेगा, हो सकता है 10 से 15 मिनट। लैंग्वेज पैक इंस्टॉल होने के बाद आपको क्लोज कर लेना है। क्लोज करने के बाद अब हम लोग Microsoft Office वर्ड को फिर से ओपन करते हैं। Microsoft Office Word ब्लैंक डॉक्यूमेंट लिए। अब फिर से हम लोग रिव्यू में आए और यहाँ लैंग्वेज में आपको आना है, लैंग्वेज प्रीफरेंस में। लैंग्वेज प्रीफरेंस में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका हिंदी ऐड हो चुका है। आप देख सकते हैं डिस्प्ले लैंग्वेज में भी हिंदी है और आपका प्रूफिंग लैंग्वेज में भी हिंदी हो चुका है। और यहाँ आप देख सकते हैं प्रूफिंग इंस्टॉल्ड लिखा हुआ है इस बार, इससे पहले प्रूफिंग अवेलेबल लिखा हुआ था। तो अभी हम लोग सबसे पहले डिस्प्ले लैंग्वेज को सेट करके देखते हैं। अभी आप देख सकते हैं यह आपका टोटल मेन्यू इंग्लिश में है, file, home, insert, design, layout, ये टोटल आपका इंग्लिश में है। तो हिंदी को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम लोग सेट एज प्रीफर्ड कर देंगे। जैसे आप सेट एज प्रीफर्ड किए, अब इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद आपको Microsoft Office फिर से ओपन करना होगा, क्लोज करके। ओके कर दिए, क्लोज किए, तब आपको इफेक्ट दिखेगा, ऐसे इफेक्ट नहीं दिखेगा Microsoft Office वर्ड। अब आप देख सकते हैं ये आपका Microsoft Office word Hindi में अवेलेबल है, यानी ये आप देख सकते हैं होम का आ रहा है मुख्य पृष्ठ, न्यू का नया, ओपन का खोले, ये आपका ब्लैंक डॉक्यूमेंट का रिक्त दस्तावेज, ये आपका प्योर हिंदी में आ चुका है टोटल Microsoft Office वर्ड। तो यदि आप Microsoft Office वर्ड को हिंदी में यूज करना चाहते हैं तो इस तरह से आप Microsoft Office वर्ड को हिंदी में यूज कर सकते हैं। ये आपका हिंदी लैंग्वेज में हुआ। फिर से आए हम लोग रिव्यू में, यानी समीक्षा, समीक्षा में आए। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ लैंग्वेज का भाषा, उसके बाद ट्रांसलेट का अनुवाद करें, ये आपका टोटल हिंदी में आ जाएगा Microsoft Office वर्ड। अगर आप फिर से इसको इंग्लिश में करना चाहते हैं तो सेम वही तरीका, भाषा में आइए यानी लैंग्वेज में, और फिर यहाँ आपका अंग्रेजी चूज कर लेना है आपको, यानी इंग्लिश, और यहाँ पसंदीदा के रूप में सेट करे को क्लिक कर देना। ये आपका प्योर हिंदी में दे रहा है एकदम ठीक, यानी ओके। और फिर आपको ये मैसेज देगा वही कि Microsoft Office वर्ड को क्लोज कीजिए और फिर से ओपन कीजिए, तभी आपको ये इफेक्ट दिखेगा। अब आप देख सकते हैं Microsoft Office वर्ड आपका इंग्लिश में आ चुका है। तो इस तरह से आप Microsoft Office वर्ड के लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं, यानी आपको हिंदी में यूज करना है तो हिंदी में यूज कीजिए, अगर आपको इंग्लिश में यूज करना है तो इंग्लिश में यूज कीजिए। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद भी आया होगा और समझ में भी आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। शेयर करने से आप तो सीखे ही और आपके फ्रेंड भी इसको आसानी से सीख सकते हैं। बताए गए ऑप्शन में आपको कुछ भी कंफ्यूजन हो या प्रॉब्लम हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। अगर आप इस चैनल में न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thanks for watching.